Hello friends, welcome to my channel creative life with passion. आज हम बनाएँगे घेवर। घेवर सबको ही बहुत पसंद आता है, बूढ़ा हो या बच्चा, सबको ही बहुत अच्छा लगता है घेवर खाने में। घेवर बनाने के लिए मैंने सबसे पहले लिया है एक बाउल चीनी चीनी ली है और चीनी में मैंने वही वही बाउल हाफ पानी का लिया है। इसको सिर्फ हमने बॉईल करना है, जब तक चीनी इसमें डिज़ोल्व हो जाए बस इसको उतार लेना है। और दूसरी तरफ मैंने क्या लिया है, आज हम बनाएँगे इंस्टेंट rabdi. मैंने दूध को नहीं पकाया, इतना टाइम मेरे पास नहीं था। आ, मैंने क्या किया है, इसको वन बाउल मिल्क लिया है। इसमें मैंने एवरीडे milk powder आता है जो, वो मैंने इसमें मिक्स किया है। थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिक्स करते जाना है ताकि इसमें कोई गांठ ना पड़े। उसके बाद फिर हमने इसे बॉयल करना है, पकाना है थोड़ी देर। पकाने के बाद चार पाँच मिनट के लिए पकाना है। उसमें इस, जब हम इसे पकाएंगे तो इसको घुमाते रहना है ताकि इसमें कोई गांठ ना पड़े। और इसके बाद फिर हम इसे जब ये पक जाएगा तो ये देखिए चाशनी बन गई है हमारी, बस इसको उतार देना है। और ये rabdi भी बन गई है, बस इसमें हमने दो चम्मच चीनी डालना है हल्का सा मीठा करने के लिए, और इसको बस उतार देना है। और ये मैंने लिया है एक बाउल में घी, देसी घी है ये, दो चम्मच मैंने देसी घी लिया है। उसमें मैंने चार पाँच ice cubes लिए हैं। इसको हाथ से अच्छे से फेंटना है, और अगर आप ऐसे हाथ से नहीं फेंटना चाहते हो आप मिक्सी में भी बना सकते हो। मिक्सी में लेना और इसको ग्राइंड करना है कुछ देर। फिर जब ये थोड़ा फ्लफ़ी हो जाए मक्खन की तरह तो फिर आइस निकाल देनी है। आइस निकालने के बाद देखिए कैसे फ्लफ़ी हो गया है ये मक्खन की तरह। इसमें मैंने लिए हैं दो चम्मच बेसन के। दो चम्मच बेसन लेने के बाद इसे फिर से अच्छे से फेंटना है। अच्छे से फेंटने के बाद फिर मैंने इसमें लिया है एक बाउल मैदा। अब ये मैदा सारा आपको एक साथ नहीं डालना है, धीरे धीरे करके इसमें डालते जाइएगा और ये अच्छे से फेंट लेना है। उसके बाद इसमें पानी से इसका अच्छा सा स्मूथ बैटर बनाना है। स्मूथ बैटर, इसमें कोई गांठ नहीं पड़नी चाहिए, तो आप मिक्सी में घुमा लीजिए इसे, चाहे बनने के बाद इसे छान लीजिएगा। स्मूथ बैटर बनाने के बाद छन्नी से इसे छान लीजिएगा। अब बैटर इसका पानी की तरह होना चाहिए, पतला बिल्कुल। ये देखिए अच्छे से इसको फेंटना है, बहुत अच्छे से, इसमें गांठ नहीं पड़नी चाहिए, ऐसा स्मूथ बैटर बनाना है। अब क्या होता है, आजकल कोरोना वायरस की वजह से थोड़ा डर हो रहा है कि ज़रा सा भी कुछ होता है गले में तो डरने लगता है कि मुझे कुछ हो तो नहीं गया। तो अब घी का जो घेवर खाते हैं हम, उससे क्या होता है, गले में थोड़ी चिकनाहट होती है। तो मैंने इसके लिए क्या किया है, हाफ़ मैंने रिफाइंड लिया है और हाफ़ मैंने घी लिया है। तो दोनों को मिक्स करके मैंने बनाया है ताकि घी का फ्लेवर भी इसमें रहे और ज़्यादा चिकनाहट भी ना आए। तो इससे गले में जब खाएंगे तो हमारे चिकनाहट नहीं आएगी।
और जो मैंने भिगोना लिया है इसको बनाने के लिए जो बर्तन लेना है, उसको आपको सिर्फ हाफ से थोड़ा कम लेना है। और ये स्मूथ बैटर आपको क्या करना है, या तो आप कड़छी से डालिए या फिर किसी सॉस की बोतल ले लीजिए, जिससे आप पहली बार बना रहे हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बीच में इसकी धार पतली सी डालते जानी है धीरे धीरे। जैसे ही आप डालोगे इसमें ऊपर को एक उछाल आएगा, उससे डरना नहीं है, <laughs> डरने की ज़रूरत नहीं है, वो धीरे धीरे अपने आप शांत हो जाएगा। उसके बाद आप ऐसे ही सात आठ बार इसमें स्मूथ बैटर डालते जाइए। और बीच में इसमें क्या होगा, कब बीच में आपको हिलाना भी है। और जैसे मैंने अभी चाकू से इसको साइड से छुड़ाया है, ऐसे छुड़ा के आप इसे थोड़ा पका लीजिए। ये देखिए आपका ghevar बन के तैयार है, कितना अच्छा लग रहा है और इजीली बन भी गया। ये बन गया है। अब इसको करना है हमें garnish. अब ये जो हमने चाशनी बनाई थी इसके ऊपर हमने अच्छे से डाल देनी है पूरे ghevar पे, ताकि कहीं कम ज़्यादा ना रहे मीठा। जितना आपको खाना है मीठा उतना खाइए। अब ये इंस्टेंट rabdi जो हमने बनाई थी वो डाल दी है। ये इंस्टेंट rabdi भी उतनी ही अच्छी लगती है खाने में जो आप दूध से बनाते हो, वैसी ही लगेगी आपको खाने में, अच्छी लगेगी। इसका फ्लेवर भी वैसे ही आएगा जैसे आपने मार्केट में, मार्केट से लेके खाते हो वैसा ही फ्लेवर इसमें भी आएगा आपका। अब इसको आप अपने जो भी Dry fruits हों उस मनपसंद Dry fruit से आप इसे garnish कर सकते हो। मैंने इसको किशमिश और नारियल से garnish किया है और ghevar बनके हमारा तैयार है। और आप, अब आप मुझे बताइएगा कि ghevar आपको कैसा लगा। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.